कि आयरे सूर्झ हमने गंगानाधी तंद्रु में स्फितार 嘅धंकर लिया था साध़, आज हम गंगानधी और ब्रंपुत्र नदी का विस्तार श्य। करेंगें सब से पहले मात करते हैं गंगानधी तंद्रु सुर्फार रखना चाहूंगा निधी मांस्तों वजई मान्सरोर झ्याल निकलकर तिबब में बैठी हुई जब यह सांगको नदीके नाम सांगको टी इस सांगको नदी यहां पहुंसटे हैं हिमाले को काट कर दकषिन की तरफ मुशाती है हिमालय को पालक् relação की तरफ मुड़ जाती है यहां पर यह दर्रे का निर्वान करती है इस दर्रे को कहा जाता है दिहंगदर्ण इस के पास ब्रह्णकुत्र नदी को दिहंग नदी के नामसे जाना जाता है आउनाजल पर देश की दो लोग नदियाएं इस नदी में मिलती एक यह उपर वाली जो नदी हुआ दिबांग नदी और नीचे वाली है लोहिट कि दिबांग और लोहिट मिलने के बाद यह असम की गाठी में बैणा सुरू करते हैं यहां से देखो असम है यहां सिलोंग पठार है, यहां नाचल परदेश की पहारिया है, यह छेतर असम काता है, असम में बैठती है, असम काती में बैठती है, असम काती बहुत ही समतल है, खला है, समतल पर यह नदी फैल जाती है, और बहुत मंद गती से बैठती है, फैलने के लिए कई धानाओं में बढद कि परकार गग्रीप बन जाते हैं नदी बने हएं कि इसमें कि एक सदिया कि सदिया से यहां पड़ता है धुर्णी कि आए सदिया से दुब्री तब कर यह असम गाती में बह दी रहती इसमें छोटे-छोटे आपको दिखाए जारे कि बनाये मैंने चोटे-छोटे दूरीब बन जाते हैं रहा है इन डूरीप में एक सबसे बड़ा दूरीप है संख के अंदर उस दूरीप का नाम है माजूली दूरीप प्यारे विज्ञार थियो यह माजुली द्वीप विश्वय का सबसे बड़ा नदी द्वीप है असम सरकार ने इस माजुली द्वीप को माजुली जिला नदी द्वीप जिला गोसित किया है इस यह द्वीप आखिर नदी से बना है इसलिए यह बहुत उपजाओ है यहां पर धान की खेती की जाती है और धान की खेती में धान की खेती की जाती है सद्धिया से लेकर धुबरी तक यह अनेग द्वीपूंगा निर्मान करती है यह चोटे चोटे द्वीप इस नदी के बीच में बने हुए है इसमें बुठान से एक साइग नदी आकर गिती है जिसका नाम है मानस मानस नदी और एक नदी आती है सिक्किम में है सिक्किम में यहां पर एक कि ग्लेशियर है सिक्किम में यहां पर एक ग्लेशियर है जिस आनाम है चेमिंग बीस यह नदी ह्यार जिसका नाम है तिस्ता नदी को यह नदियाए कि सिस्टा नदी जाकर twee Bennett tillchिंसे निकल कर पश्चिंश है स्वरी मंग बंगलादेश में जाका मिल जाती है मानस नदीउत्र का असम में कि मिल जाती है बंगलादेश में обड़ेश सकती है यहां से इसका नाम ब्रह्म पुत्तर नहीं होता है देखो यहां तक इसका नाम दिहंग नदी है यहां से यहां तक सांग पो यहां से यहां तक दिहंग यहां से यहां तक ब्रह्म पुत्तर और ब्रह्म पुत्तर के बाद नहीं यहां से यहां तक इसका नाम जमुना हो इधर से यह आ रही है गंगा नदी को बागला देश में पद्धमा कहा जाता है। पद्धमा मिल जाती है ब्रह्मकुत्र में अथा जमुना में ये दोनु मिली जुली होती हैं तब इसको पद्धमा ही कहा जाता है। मरीपुर से एक नदी निकल कर आती है जिस नदी का नाम है मेगना और इसी नदी का नाम है ब्राक मेगना या ब्राक मेगना या ब्राग नदी आकर जब ब्रह्म पुतर में मिलती है तो ये दोनु नदिया मिलकर पदमा और मेगना किस नाम से जाने जाती है मेगना के नाम से जानी जाती है थोड़ा सा कंफुजन होने वाला है ध्यान से देखिए ब्रम्पुत्र नदी जैसे ही बांगलादेश में प्रवेश करती है उसमें जमुना मिल जाती है उसको जमुना कहा जाता है जमुना में जब पदमा मिलती है तो आगे उन दोनों को मिलाकर पदमा कहा जाता है पदमा में जब मेगना मिलती है तो दोनों को मेगना नदी कहा जा कि असंस्थ की। ये में चलती है एसंड की आपने देखा होगा फ्रेंशन सो सब्सक्रां करती हुए महिलाएं चलती हैं तो एक सप्प्रा सा रास्ता होता है पहले खुला रास्ता होता है फिस पुर भूम्कर वापस आती है उसी प्रकार इधर सिलोंग पठार हो गया इधर हिमाले परवत दोनों के बीज में ये घाटी है इसलिए इसे रेंब घाठी कहा जाता है या गुंफित जलमार्ग कहा जाता है गुंफित जलमार्ग कहा जाता है यह चर्चा हो गई किस नदीगी व्रंपुतर नदीकी अब हम चर्चा करेंगे गम्ला नदीकी व्रंपुतर की बारे में ज्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है जितना हमने जान लिया है वह बहुत है बस इतना ध्यान रखे धर कुतर नदी को अलग अलग नाम से जाना जाता है है सांग को नदीक आ जाता है नकला पुदू अस्व में अश्व में TOM क्या चाहे जाना अब बात करते हैं गंगा की अभारत का सबसे बड़ां जलग रहन तंदर किसका है गंगा का भारत का सबसे बड़ा जल्ग रहन तंतर गंगा का है कि वह नदी जाती है उसी तो जल्ग रहन नहीं कह रहता है जितनी नदियां आपकर इसमें साइक नदियां मिलती है उसको भी जल्ग रहन के स्रेणी में रखा जाता है तो भारत का सबसे बड़ा जल्ग रहन तंतर कुंसा है गंगा नदी तंतर है गंगा नदी पांच राज्यू में से ओकर निकलती है यहां देखिए उत्राघंड उत्राघंड के बाद में जाती है यूपी यूपी से पहुंचती है बिहार बिहार से पहुंचती है जारखंड जारखंड में भी थोड़ी सी परवेश करती है यह नदी जारखंड के बाद में यह निकल कर पहुंच जाती है पस्चिम बंगाल जार्फंद के बाद में पस्चिम बंगाल और पस्चिम बंगाल के बाद में पांगला देश में प्रवेश करती है और किस से मिलती है जमुना से मिलती है जमुना किस नदी का नाम है ब्रंपुतर नदी का नाम है यह अदि सरवादिक किस राज्य में भैज बढ़ती है यूपी में गंगानदी सरवादिक लंबाई कहां पर है यूपी में और सबसे कम तो आप समझी गये होंगे जारखंड में सबसे कम नहां है जारखंड में सबस्यादी कहां है यूपी में अब बात करते हैं गंगानदी के उद्धगम की गंगानदी कहां से शुरू होती है और किस परकार आगे बढ़तार गंगा के नाम से जाने जाती है यहां बोर कीजिए यह का यह चित्र मैं यहां बना रहा हूं गंगानदी परमुख दो धाराओं में प्रारंब होती है पहली भागीरती इधर जो धारा आपको दिखाई दे रही है इससे भागीरती कहते हैं इधर वाली धारा को अलकनंदा कहते हैं अलकनंदा और भागीरती के रूप में यह बहती है अलकनंदा भी दो धाराओं में मिलकर बनती है इधर है दोडी गंगा और इधर है विश्नु गंगा धोडी गंगा और विश्नु गंगा मिलकर अलकनंदा का निर्मान करती है अलकनंदा में जब भागीरती आकर मिलती है यहां देव परियाग में देव परियाग में जब भागीरती अलकनंदा में मिलती है तो दोनु के संयुक्त रूप को गंगा नदी कहा जाता है धोडी नदी और विश्नु नदी जहां मिलती है उस चेत्र को विश्नु परियाग के नाम से जाना जाता है विश्नु परियाग में दोले नदी और विश्नु नदी अब भागीरती कहां से निकलती है भागीरती निकलती है उत्राखंड के उत्राखंड के कंगोत्री गोमुख के नजदीक गोमुख के पास गंगोत्री नामक गलेशियर से निकलती है और देव परियाग में जागार अलक नंदा में मिल जाती है है सेमलित रूप से गंगा कहलाती है और यह दोनों नदिया सत्वपत से निकलती है सत्वपत नामक गलेशियर से दो धारओं मे निकलती है दोली गंगा और विसनुगनगा और विसनुप्रियाग में जाकर राप रहर कि यहां पर इसमें एक नदी आकर मिलती है इस नदी का नाम है पिंडार नदी पिंडार नदी कहां मिलती है पिंडार नदी मिलती है करन परियाग में यहां पर जो इस्तान है उसका नाम है करन परियाग इसके बाद में इसमें एक नदी और आकर मिलती है मंदा की नी मंदा की नी नदी ये मिलती है रुद्र परियाग में चार परियाग मैंने लिखे हैं विश्नु करण रुद्र और देव विश्नु करण रुद्र और देव विश्नु प्रियाग में दोड़ी और विश्नु गंगा मिलती है पिंडार नदी आकर मिलती है करण प्रियाग में मंदाकिनी आकर मिलती है रूत्र प्रियाग में और बाधिर्ती आकर मिलती है देव प्रियाग में यहां से इसे गंगा के नाम से जाना जाता है देव परियाद के बाद में, यहां पर हरी दुआर है, हरी दुआर में आकर गंगा मैदान में प्रवेश करती है, इतनी दूस्ते कि यह पहाडों में चलती है, लेकिन हरी दुआर में आते ही गंगा कहां प्रवेश कर जाती है, मैदान में प्रवेश कर जाती है, ये बात हो गई गंगा के उद्गम की अब बात करते हैं गंगा के सहायक नदियों की गंगा की सहायक नदियों को हम दो भागों में बात लेते हैं दाई और से आकर मिलने वाली नदियां और बाई और से आकर मिलने वाली नदियां जो भी बोलता हूँ लिख रहा हूँ उसे लिखने का प्रियास करें देखो ये नदिया है अब नदी चल रही है ऐसे इधर से आने वाली बाई और से और इधर से आने वाली दाहिने और से इसलिए गंगा रदी की सायर नदियों को हम दो बागों में बाट लेते हैं दाहिनी और से और बाई और से बाई और से कुछ नदियां आकर गंगा में मिलती है इसमें सबसे पहली है राम गंगा इसके बाद में है गोमती, इसके बाद में है गागरा, राम गंगा, गोमती, गागरा, एक नदी मैंने बनाई नहीं है, एक नदी और है, गंड़क, ये नदी है गंड़क, गंड़क के बाद में आगे ये नदी कोशी नदी, कोशी के बाद में महानन्दा, महानन्दा, इसे याद करने का एक सीधा सा मंत्र है, कि हे राम, गोमती का गागरा, गंड़क, खोश कर भाग गया, ए राम, गोमती का गागरा, गंड़क, खोश कर भाग गया, ए राम ये नि राम गंगा, गोमती यादी का गागरा, गंड़क, गंड़क, खोशी कोसी बागया नि बागिर्ती बागिर्ती क्यों आगे मैं बताऊंगा आपको राम गंगा गोमती घागरा गंड़ कोसी और महानंदा यह परमुख नदियां हैं जो बाई और से आकर मिलती हैं दाहिनी और से आकर मिलने वाली नभीयों में चंबल सिंदे चंबल सिंदे बेत्वा चंबल सिंदे बेत्वा केंड टॉंस और सौन और सौन नदी और एक परमुख यमुणा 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 एक मातर नदी है जो इमाले से निकलती है और दाहिनी और मिलती है बाद कि देखो इमाले से निकली हुई सारी नदियां पाई और मिलती है लेकिन यमुणा दाहिनी और आकर मिलती है यमुणा नदी कहां से निक उत्राखंड के यमुनुत्री गलेशियर से निकलती है उत्राखंड के यमुनोत्री गलेशियर कहां है उत्राखंड में बंदर्पुच चोटी बंदर्पुच चोटी के पास चोटी के समीर कौन सा गलेशियर यह मनोत्री गलेशियर यह मनोत्री नामगिस्तान से निकल कर यह बैठी हुई यहाँ परियाग में गंगा में मिल जाती है परियाग में यह गंगा में मिल जाती है अब बात करते हैं पहले दाइयों और कि नदियों का उद्गम देख लेते हैं यह चारू नदियां चंबार, सिंद, बेतवा और केंग इन चारू नदियों का ही उद्गम इस्तल है मालवा का पठार मालवा का पठार वैसे तो सभी नदियां प्राइड वीपिय भारत से वेतिये नीचे वाली आपने पढ़ा होगा प्राइड वीपिय भारत मैंने पढ़ाया था ये नदी मेकाल परवत की अमरकंटक चोटी से निकलती है तोनस और सोन दोनों की दोनों नदियां सीते गंगा में अपना जल गिराती है सोन नदी पटना के पास अपना जल गिराती है पटना के समीप अपना जल गिराती है लेकिन ये चारों नदियां पहले यमुना में मिलती है और यमुना जाकर गंगा में मिलती है दिखाई दे रहा है आप लोगों को बाताइदा इसके अलावा अब राम गंगा दाई और से जाकर गंगा में अपना जल गिराती है, गोमती नदी का उद्गम हिमाले परवत नहीं होकर मैदानी या तराई छेतर है, उत्तर परदेश में तराई छेतर में से ये नदी निकलती है, फुलहर जील है, पीली भी जिले में, फुलहर जील में से निकलकर गंगा में मिलती है, कौन सी नदी? गोमती नदी, गोमती नदी के किनारे ही परमुक नगर बसे हुए हैं, एक तो लखनव और एक जोनपुर, लखनव और जोनपुर, गागरा, गंडग और कोसी तीनों नदियां नेपाल से निकलकर आती हैं, गंडग नदी को सालिगराम, वे नारायनी नदी भी कहा जाता है, कहां पर? नेपाल में, नेपाल में गंडग नदी को सालिगराम वे नारायनी नदी कहा जाता है, कोसी नदी, कोसी को बिहार का सोग कहा जाता है क्यूं कि कोसी अपना रास्ता बदलने के लिए कुख्यात है कोसी नदी जब नेपाल से निकलती है तो अपने साथ बहुत सारा अवसाद पहाडू को काट कर ले आती है और अपने रास्ते में इभिछा देती है जब कभी वो रास्ता दो जाता है तो यह नदी अपना दूसरा रास्ता बदल कर चलती है जिसके कारण बिहार में जब चाय बाद आ जाती है इसलिए कोसी नदी को बिहार का सोक कहा जाता है कोसी नदी के बाद में गंगा नदी दो वित्रीकाओं में परिवर्तित हो जाती है एक वित्री का कि राम-सागर दूइट पास में अपना जाले बंगाल की खाडियों में गिराती है कि वितри का किूंक्य गौवतित हो जाती है तो वितरी का के नाम से जानी जाती है यहां से इसे गंगा नहीं कहा जता पस्ंग बंगाल इसको भागी killing कल जाता है कि गौमति का रालवा गंड़ कोश कर भाग गया भागीरती के बाद में इस नदी को किस नाम से जाना जाता है भागीरती के नाम से जाना जाता है और भागीरती में ही महानंदा नदी यहां पस्चिम बंगाल से ही निकल कर पस्चिम बंगाल में ही बैती हुई पस्चिम बंग और हुगली नदी में इधर से एक नदी आकर मिलती है कहां से आती है